नमस्कार दोस्तों मैं आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे और अपने जीवन में कुछ पहतरीन जरू कर रहे होंगे और मैं स्वागत करता हूँ आप सभी लोगों का The Slideshow.in के एक और नए एपिसोड बे आज के इस एपिसोड में मैं आप सभी के लिए लेके आया हूँ Unboxing और Review Cosmic Byte Hydroid RGB Laptop Cooling Pad का तो चलिए बिन और विलम किये इस एपिसोड को शुरू करते हैं तो दोस्तों Cosmic Byte के इस Cooling Pad को मैंने Amazon से करीबन रुपीज 1566 में लिया था मेरे ख्याल से Sale Time में ये आपको और कम कीमत पर भी मिल सकता है Box Contents की बात करें तो दोस्तों इस Cooling Pad के Box के अंदर आपको Cooling Pad, Mobile Holder, इस Cooling Pad को Connect करने के लिए USB Cable और User Manual मिल जाता है चलिए दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं इस Cooling Pad के Features के बारे में तो ये Cooling Pad आता है 6 60mm Silent Fans के साथ जो की 2200RPM की Speed पर चलते हैं Pad के Lower Edges पर आपको RGB Lighting मिल जाती हैं जो की 10 RGB Lighting Effects के साथ आते हैं Cooling Pad के Backside में दो USB 2.0 Ports, दो Circular Dials Fan Speed को कंट्रोल करने और बंद करने के लिए और एक Button जिसको Long Press करने पर आप RGB Lights को बंद कर सकते हैं और Short Press करने पर Light Effects को चेंज कर सकते हैं इसके अलावा आपको इसमें एक Mobile Holder मिल जाता हैं दोस्तों वैसे तो Company क्लेम करती है कि ये Pad 17 Inch Laptops को सपोर्ट कर सकते हैं पर मेरे ख्याल से 15 Inch Laptops तक के लिए ये ठीक रहेगा और मैं जिस Laptop के लिए इस प्रोड़क्ट को इस्तमाल कर रहा हूं वह एक 15 Inch Laptop है जो की करीबन 2.6 kg का है इस Cooling Pad के Height को आप 7 Levels पर एजजस्ट कर सकते हैं चलिए दोस्तों अब बात कर लेते हैं इसकी Build Quality की तो ये पूरा Pad almost बना हुआ है ABS Plastic से और इसका जो Stand Mechanism है उसमें जो Part Pad की Height को Increase करता है वो बना हुआ है Metal से Overall Build wise मुझे ये Pad काफी अच्छा और Lightweight लगा इसका Weight करीबन 1040 Grams है आईए अब बात करते हैं इस Cooling Pad के Looks की तो मुझे ये Pad काफी अच्छा लगा Look wise भी काफी Sleek सा Cooling Pad है जिस पर Edges पर RGB Lighting दी गई है वो भी बहुत अच्छी लगती है जो करीबन 10 different RGB effects के साथ आती है दोस्तों अब आखिर में जो सबसे ज़रूरी बात है उस पर आते हैं और वो ये है कि ये Cooling Pad अपना काम कितनी बखुवी सकरता है तो दोस्तों ये product ऐसा नहीं है कि आपके laptop को बिल्कुल ठंडा कर देगा या drastically laptop temperature को 4-5 डिगरी तक गिरा देगा मैंने के notice किया है कि जर्नली जब laptop कुछ high processing work कर रहा होगा उस time laptop का temperature काफी ज्यादा हो जाता है और ये एक normal process है और जो भी नए laptops होते हैं उनके inbuilt fans काफी अच्छे से इस situation में temperature को control कर लेते हैं laptop का temperature high रहता है पर inbuilt fan उसे एक alarming temperature पर जाने से रोक ही रखते हैं वहीं जब आपका laptop पुराना हो जाता है inbuilt fan इतना capable नहीं रहता मेरे case में भी कुछ ऐसा ही था मेरे पास एक पुराना लिनोवो का laptop है जिससे मैं सिर्फ office walk के लिए इस्तमाल करता हूँ और इसके साथ क्या हो रहा था कि जब मैं कुछ थोड़ा बहुत high processing काम में इस पर कर रहा था इसका inbuilt fan बहुत ज़्यादा आवाज करने लगता था क्योंकि इसके कारण inbuilt fan पर laptop को ठंडा करने का load काफी कम हो गया और दोस्तो मैंने इस चीज़ को और अच्छे से समझने के लिए Filmora video editing software पर एक छोटा सा video export किया और core temperature नाम के software से temperature measure किया laptop का तो इस situation में मैंने क्या notice कि temperature 90-95 degrees तक जा रहा था with और without cooling pad पर जिस case में cooling pad यूज कर रहा था उसमें मैंने क्या देखा कि laptop heat up हुआ पर इतना नहीं जितना without cooling pad हो रहा था और एक और चीज़ मैंने यहाँ पर यह notice की कि जैसे ही video export खतम हुआ with cooling pad मेरा laptop काफी जल्दी normal temperatures पर वापिस आ रहा था in comparison of without cooling pad तो दोस्तों definitely मैं यह कह सकता हूँ कि laptop की cooling में मुझे काफी difference लगा cooling pad को use करके laptop जल्दी ठंडा तो हो ही रहा है laptop के inbuilt fan पर भी काफी load कम पड़ता है और laptop का airflow भी काफी अच्छा हो जाता है और final words में यह कहना चाहूँगा कि accessory definitely सभी को लेनी चाहिए जिन लोगों का laptop पुराना हो चुका है उन्हें तो यह लेना ही चाहिए जिन लोगोंने laptop नया लिया है उन्हें भी यह cooling pad definitely लेना चाहिए क्योंकि इस से आपके laptop के inbuilt fan पर load काफी कम हो जाएगा और उसकी life भी काफी बढ़ जाएगी तो दोस्तों अगर आप यह cooling pad चेकाट करना चाहते हैं तो इसका buying link आपको description में मिल जाएगा कोशिश कीजेगा दोस्तों इस cooling pad को amazon या flip card से लेने की क्योंकि cosmic pad की official site पर इसकी prices काफी ज्यादा है तो चली दोस्तों इसी के साथ यह वीडियो यहीं पर खतम होता है मैं आशा करता हूँ आप लोगों को आज का एपिसोड पसंद आया होगा अगर पसंद आया हो तो प्लीज लाइक और कमेंट करके जरूर बताईएगा और अगर आप लोग हमारे चैनल पर पहली बारा आया हैं तो प्लीज सुस्क्राइब जरूर कीजेगा क्योंकि आपके सुस्क्रिप्शन्स आपके लाइक्स आपके कमेंट्स हमें बहुत हिमत देते हैं ऐसे अप्लोड्स करते रहने के लिए तो चलिए मिलता हूँ आप सभी लोगों से अगले एपिसोड में आप सभी अपना ख्याल रखिएगा धन्यवाद नमस्कार जैहिंद